मीन रासी वालों का आज का रासी फल यानी की 27 जुलाई 2020 का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आज के बेडियों की सुरुआत करते हैं और जानते हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 27 जुलाई 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है सप्तमी तत पस्चात अस्टमी नक्छत्र है चित्रा पक्छ है सुकल पक्छ और दिन है सोम बारे आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है पंच बज के 49 मिनट में सुर्य अस्त हो रहा है साथ बज के 14 मिनट में रितू है वर्सा आज का दिन काल है 13 घंटे 35 मिनट 6 सेकेंड का महिना है स्राबन आज के दिन सुब समय सुरू होता है 11 बज के 58 मिनट एम से 12 बज के 55 मिनट पीएम तक असुब काल सुरू होता है दो पहर के 3 बज के 37 मिनट पीएम से 4 बज के 31 मिनट पीएम तक राहु काल सुरू होता है 7 बज के 21 मिनट एम से 9 बज के 3 मिनट एम तक दिसासूल है पूर अब दिसा की ओर तो ये था आज के दिन का पंचांग, इस वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का शुभ रंग, शुभ अंक और उपाई हैं, तो आप उसे भी देखें, सुनें और फॉलो करें, लेकिन सबसे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और इस बेडियो के डिस्क्रिप्सन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है तो आप उस लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके प्रेम शंबंध के बारे में मित्रों प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से आपका आशम है सामाणने से बहुत जयादा नीचे है आज के दिन किसी पुरानी और छोटी मोटी बात को लेकर आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका से आपका बहस हो सकता है लेकिन बहस करने से आपको बचना होगा अन्नेथा आज के दिन आपके प्रेम शंबंध में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके घर पड़िवार की ओर देखा जाए तो पड़िवारिक जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय अच्छा भी इतने वाला है आने वाले शमय में आपके घर पड़िबार में कोई मांगलिक कार्ज होगा और उस मांगलिक कार्ज के वजह से आज के दिन से ही आपके घर पड़िबार का माहौल आपके घर का वातबरन बहुत जियादा बिहतर और सांदार होगा वैसे अगर आपके कामकाज की और देखा जाए तो कामकाज के दृष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा भी इतने वाला है आज से पहले अगर आपका कोई महत्वपुर्ण काम किसी भी कारण से रुक गया था पूरा नहीं हुआ था तो आज के दिन अगर आप प्रियास करते हैं तो आपका रुका हुआ काम पूरा होगा और आपका कामकाज आपका काड़िय च्छत्र बहुत जियादा बेहतर और सां वैसे अगर आपके दामपत्य जीबन की बात करें तो आज के दिन हो सकता है आपके जीबन साथी का मन खिन होगा और इस वजह से आज के दिन आपके दामपत्य जीबन में आपको पड़े सानी का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानी है आज के दिन पैसों के महत्तो को आपको समझना होगा आपके जीबन में पैसों का क्या महत्तो है अगर आप ये समझ लेते हैं तो आने वाले शमय में आपको पैसों की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा और दैनिक जीबन यापन के लिए आपके पास पैसे काफी जियादा मात्रा में रहने वाले हैं। आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंकह आठ यणी की एट दोस्तों आज के दिन अपने समय को बेहतर और सांदार बनाने के लिए आपको त्रिफला का सेबन करना है इस उपाई को इस टोटके को अगर आप आज माते हैं। आज के दिन अगर आप त्रिफला का सेबन करते हैं तो आपका समय सांदार हो जाएगा। और आपके जीबन में जो पड़ेसानी है जो समस्या है उस समस्या का अंत हो जाएगा। तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वेडियो को आप हर जगह सेएर कर दें। झाल में झाल में तर चुर्प्स कर दोले से नहां जो लिए सकते हम पाइब झाल से लगता हुआ है